हेलो दोस्तों स्वागत है आपका प्रियंका लर्निंग क्लासिज में स्याशटमी वीपी, सीबियार, सीबियार दरोगा और सी डिप्यू को एकजाम को ध्यान में रखते हुए गटना चक्ती सिरी चलाई जा रही है इसके अंतरगत हम लोग सामान बिग्यान के जी बिग्यान के क्योशिन को देखते हैं ताकि एकजाम में कोई कोशिन अपका न चुटे और अच्छे माँक्स आ सके तो चलिए हम लोग देखते हैं जी बिग्यान के क्योशिन आज का योनिंट है पादव काय की और इसका पहला टॉपिक है परकास शंस लिसन इससे हम लोग पहले नोट्स के माध्यम से देखते हैं तो पहला कोश्चन पहला फैक्ट है परकास अंसलेशन वो किरिया है जिसमें पौदा हरे भाग सूर्ज के परकास सूर्जा को गरहन कर बायू से ली गई कार्बन डायोकसाइड तथा मिर्दा से सोसे जल S2O द्वारा कार्बोहाइडर्स का निर्मान करते हैं ऑक्सीजन को अपर परधान रचना बाय प्रोड़क्ट के रूप में बाहर निकालते हैं परकास संसलेशन की संपून किरिया को निमनिकी तवी किरिया द्वारा परधरसित किया जाता है 6CO2 प्लस 12S2O परकास के उपस्तिती में पर्नहरित C6S12O6 प्लस 6S2O प्लस 6O2 और एनर्जी रिलीज होता है इसकी हम लोग बे और फैक्ट देखे प्रित्वी परकूल परकास संसलेशन का लगभग 90% भाग जलिये पौदे वह सहवालो द्वारा होता है इसमें लगभग 85% भाग समुद्र में मौकता सहवालो द्वारा से 5% भाग नदी तलावादी में होता है पौधे की परकास अंसलेशन की किरिया से उत्पन समझत अक्सीजन जल से प्राप्ट होती है नेक्स फैक्ट देखे परकास अंसलेशन की किरिया द्वारा हरे पौधे वोज़ पदार्थ कार्भो हाइडरेट का निर्मान करते हैं किरिया में पौधे प्राकिर्तिक रुप सिसूज के परकास से ही उर्जा ग्रहन करते हैं किन्तु समुंद्रिक से वाल चंद्रमा के परकास में यह किरिया करते हैं तथा विदूत परकास में भी पौधे के परकास संसलेशन के किरिया होती है नेक्स फ्रेक्ट है परकास अफस बनता है यह मुक्ता नीला बैगनी लाल वह नरंगी कीर्णों का अपसृम सन्करते हैं नेक्स फैक्ट है पर्कास थैसे किरिया कुलूरोप्लास नाम को सिकांग की संपन होती घग कुलूरोप्लास में हड़े प्रकास का प्रवावतिन प्रकार का होता है या प्रक्ता प्रकास का प्रकार तता अंत्राल तीनों से प्रवावित होता है नेक्स्ट फैक्ट है दुरबल प्रकार्था के प्रकास में संबनत पन रंदों में ना खुलने से तता गैस की विश्रन बहुत धीमी दर होने के कारण परकास संसलेशन की किरिया नहीं होती है जैसे जैसे परकास की तिपता बढ़ती है परकास संसलेशन की किरिया आड़म हो जाती है तता गती प्राप्त करती है नेक्सट फैक्ट है बिवीन तरंग धर्व के परवाव के संबंध में अंत्री अधिकतम परकास सन्सलेशन लाल परकास 650 नैनो मीटर में तर्था दूती अधिकतम निले परकास 475 नैनो मीटर में पाये जाता है नेक्स फेक्ट हम लोग देखे हाला की पन हरित लाल परकास की अपेक्चा नीले परकास का अधिक अभसोसित करता है परन्तु परकास संसलेशन में सरवादिक पर्योग लाल रंग कहीं होता है नेक्स फेक्ट देखे परकास संसलेशन की किरिया में हरे पौधे परकास उर्जा को रसायनिक उर्जा में रुपांतित कर देते हैं जो की पौधे में कार्वनिक पदार्थ के रूप में संचित हो जाती है नेक्स फैक्ट है परकास संस्लेशन के किरिया दो चर्णों में संपन होती है ये भी पूछ सकता है एक्जाम में थ्यान रखेंगे पहले चर्ण में परकास परनिर्बर परतिकिरिया के दोरा परकास उर्जा ATP और NADPH के उर्जा संचित करने वाले अनुव के निर्मान में पर्योग होती है दूसरे चर्ण में परकास से स्वतंत परतिकिरिया दोरा इन उत्पादों का पर्योग कार्बन डायोकसाइड के संग् और नियूनिकरन में किया जाता है नेक्स फैक्ट है कुलोरेला कुलोरोफ हाइटा से सम्द्धित एक कोस्की हरित से बाल की प्रजाती है स्वार उर्जा को रसायनिक उर्जा में बदलने के लिए कुलोरेला की दग्सता सरवाधिक आठ परतिसत होती है अब इससे रेटेट कोस्चन हम लोग देखते हैं तो पहला कोस्चन है पन हरित कुलोरोफ हिल्ड में निकित में से कौन सत्त पाया जाता है तो मैंगनेसियम दूसरा कोस्चन है कुलोरोफ हिल्ड पन हरित में पाया जाता है तो मैंगनेसियम पाया जाता है पन हरीत एक प्रोटीन युक्त जाटिल असायनिक योगी कहिया वर्र नक पत्तों के हरे रंगे कारण है पौधे द्वारा पन हरीत के उठ्पादैन के लिए मैंगनिसियम के अवन सकता होती है पन हरीत के अनूं के लिए मेंगनिसियम एक आयन अपस्तित होता है जिसमें पौधे की हड़े भाग सूर्ज के परकास की उर्जाइब को ग्रहन करवायों से ली गई कार्बन डायोकसाइड तथा मिर्दा से सुसित जल कार्बोहाइडरेट का निर्मान करते हैं अक्सीजन को अप्रधान रचना के रूप में बाहर निकालते हैं इसका हम लोग रियक्षन देखे 6CO2 प्लस 12H2O परकास की उपस्तिती में C6H12O6 प्लस 6H2O प्लस 6O2 और इनर्जी रिलीज होता है नेस कोश्चन देखे परकास अंसलेशन में पौधे द्वारा निम में से कौन सी गैस उत्पन की जाती है ति हो जाएगा कार्बन डायोकसाइड नेस कोश्चन देखते हैं निम इसकी ब्याक्या देखे बनस पतिक वसी काउं द्वारा प्रकास की उर्जा को रसायनिक उर्जा में पड़िवर्तित करने की किरिया को परकास संसलेशन काते हैं परकास संसलेशन वह किरिया है जिसमें पौधे अपने हरे रंग वाले अंगो जैसे पति द्वारा सूर्ज के परकास की उपस्थिती में बायू से कारबन डायोकसेड और भूमी के जल को लेकर जाटिल कारबनी खाथ पदार्तों जैसे कार्बो हाइडेट्स का निर्मान करते हैं ताता ऑक्सीजन गयस बाहर निकालते हैं जल सीओटू जल का परकास और क्लोरोफिन का परकास संस्लेशन अभ्यव करते हैं नेक्स्ट हम लोग देखते हैं परकास संसलेशन पर किरिया के लिए निमनीकित में से किसकी पस्थिती की आवस्यक नहीं है तो अक्सीजन इसकी ब्याक्या देखे, परकास संस्लेशन की किरिया में पौधे अपने रंग, हरे रंग वाले अंगो जैसे पत्ती द्वारा सूज का परकास की पस्टीती में बायू की कार्बन डायोकसाइट देथा भूमी से जल लेकर जटिल खात पदार्थो जैसे कार्बोहाइड्रिस क निर्मान करते हैं और अक्सीजन गैस बाहर निकालते हैं नेज कोईशन है ऑक्सीजन जो परकास संस्लेशन से उत्पन होती है तो यह आती है तो जल से आती है इसकी ब्याक्या है पौधे की परकास संस्लेशन की किरिया में निकली समझत ऑक्सीजन जल से प्राप्त होती है इस कोश्चन है परकास के निमनिकित परकारों में से किनका पौधे द्वरातिर अपसोसन होता है तिवगा नीला और लाल इसकी ब्याक्या देखे पौधे कलोरोफिल नामक वर्नक की सहयता से सूर्ज की परकास सें कार्बन डायोकसाइड की उपस्तीती में अपना भोजन तिय जाता है नेक्स्ट कलोरोफिल रंग हरा होता है इसके लिए सूर्ज की विदुचिंबक की स्पेक्ट्रम इलेक्ट्रो में उपस्तीत नीले तथा लाल रंग की अफ्सोसन तेवता से करता है नेक्स्ट प्रितवी परदिकांस अक्सिजन उत्वादित होती है तो सहवालों से इसके ब्याक्ट्वी प्रितिवी पर कुल परकाश संसलेशन का लगबग 90% भाग जलिये पोधुआओं उसावाल द्वारा होता है इसमें लगबग 85% भाग समुन्दर में मुक्त सेवालों द्वारा ततर सेज 5% बाग नदी तलाबादी द्वारा होता है हारे पोध्य करिया में CO2 का अपसरोशन और कार्बो हाइडर्ट रधा ओड़ान होता है नेस्ट कोश्चन है परकास उंसलेशन होता है तो दीन में अत्वा और आत्री में इसके बैक्थ्या देखे परकास अंसलेशन हरे पौधे में होने वाली एक करिया है जिसमें बोज़ पदार्द का न किरिया होती है काफी confusing वाला है question इसे ध्यान दखेंगे नेक्स्ट है पौधे वा पेर का खाना तयार करने की पर किरिया कहलाती है तो फोटो सिंट्रेति कहलाती है नेक्स्ट आम लोग देखते हैं वा किरिया जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन तयार करते हैं तो यह कहला नेक्स्ट है परकास संसलेशन होता है तो कुलोरो प्लास्ट में होता है इसकी ब्याक्या है कुलोरो प्लास्ट नामको सिकांग में जैब रसायनी किरिया परकास संसलेशन संपन होती है क्लोरो प्लास्ट में हरे रंका बर्न क्लोरो फिल बर्न हरिं पाया जाता है नेक्स्ट परकास अंसलेशन ये तु सरवादी करिया सील पदार्थ है तो ये लाल परकास है इसकी ब्याक्या देखें परकास अंसलेशन पर परकास का प्रवावतिन परकार से होता है ये परकास की परकार उसके अंतरान तीनों क से परवावित होता है दुर्वल परकारता में परकास में संबंत पन रंदव काना खुनने वा गैसिय विश्रंस बहुत धीमी दर होने के कारण परकास संस्लिशन क्रिया नहीं होती है जैसे जैसे परकास के तिर्टा बढ़ती है परकास संस्लिशन के क्रिया आरम हो जाती है तता गती प्राप्ट करती है विबिन तरंग धर्यों के प्रभाव के सम्मद में अधिक्तम परकास इंसलेशन लाल परकास तरंग धर 650 नैनमीटर में या दूती अधिक्तम नीले परकास तरंग धर 475 नैनमीटर में पाया जाता है हाला कि पन हरित लाल परकास के अपेक्जा नीला परकास अधिक अफसूसित करता है परन्तु परकास संसलेशन में सरवाधिक पर्योग लाल परकास में होता है नेक्स्ट कोश्चन देखें परकास अंसलेशन का कौन सा परकास सबसे अधिक प्रवसाली होता है तो लाल होता है नेग्स हम लोग देखते हैं पर्कासस अंसलेसन में सूर्ज के पर्कास में कौन सी रस्मिया की पंहरी द्वारा सरवाधी के उपयूँ किया जाता है? तो लाल नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्रितिम परकास है तो परकास अंसलेशन का कारण हो सकता है इसकी ब्याक्या है सूर्ज का परकास परकास अंसलेशन के लिए अवस्यक है बलबादी की तिरी क्रितिम परकास में भी परकास अंसलेशन की किरिया होती है नेस कोश्यन है परकास उर्जा का रसायनिक उर्जा में रुपांतर निर्मता होता है तिये होता है परकास संसलेशन द्वारा इसकी ब्याख्या परकास संसलेशन के किरिया में हरे पौधे परकास की उर्जा से रसायनिक उर्जा में रुपांतर निर्मता होता है तिये होता है जन्तु और पौदे का पालन पोसन होता है। जन्त का संसलेशन करवन डायोकसाइड और जेल की सहता में किया जाता है। जन्त हम लोग देखते हैं निम्निकित में से कौन अधिकतम कुसलता पुर्वग स्वार उर्जा को असायनी कुर्जा में परिवर्थित करता है। इसकी ब्याक्या है कौलोरेला अधिक से अधिक कुसलता पुर्वग स्वार उर्जा से रसायनी कुर्जा में परिवर्थित करता है। पस्टूता कौलोरेला कौलोरोफाइटा से सम्मंदित एक कुसकी हरित सवाल की एक प्रजाती है। स्वार उर्जा को असायनी कुर्जा में बदलने की कौलोरेला की दक्षता सरवादिक आठ पर्तिचत है। अधिकल्प ये उत्तर सही होगा। नेश कोश्यन देखते हैं नेव में से कौन सा पौधे की जरो का कार्ण नहीं है तो ये परकास संसलेशन नहीं है। इसके ब्याक्या है परकास संसलेशन के किरिया पतियों में होती है। प्रकास अंसलेशन की दर पत्यों की उपस्टित इस्टे माटा की संक्या और उसके बंद और खुलने की समय पर निर्बर करती है इसके अलाबा पत्य की कुशिकाओं में कुलोडोप्लास्ट की ब्याक्या भी प्रकास अंसलेशन की दर को प्रवावित करती है नेसको उस्चन्यादो लिखित में से कौन प्रित भी के कार्बन चक्रक में कार्बन डायोकसाइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता तो परकास संस्लेशन इसकी ब्याक्या है बायू मंडल में कार्बन डायोकसाइड, गैस, स्वास, दहन, किनवन, भी घटन, आदी किरियाओ दोरा मुक्त होती है अस्थलिय पौधे इस सीधे इसे सीधे ही बायू से ग्रहन कर लेते हैं पौधे परकास संसलेशन के किरिया करते हैं समय इस गैस को ग्रहन करके कार्बोहाइड़ेट का निर्मान करते हैं नेक्स टॉपिक अब हम लोग देखते हैं पादप पोशन इंपोर्टेंट है इससे हम लोग फ़ले फैक्ट के मादियम से देखे तो पहला फैक्ट है हरे पौधे स्वापोसी होते हैं अत्वा ये कार्बनिक पदात भोजन का निर्मान स्वयम करते हैं पौधे द्वरज्या आकार्बनिक तत्व भोमी से प्राप्त किया जाता है तथा आकार्बनिक तत्व भोमी में खनीजों के रूप में उपस्टित होते हैं नेक्स फैक्ट है यह खनीजों तत्व या पोसक तत्व निट्रेंट एलिमेंट्स कालाते हैं तता इनका पोसन खनीज पोसन मिंदल निट्रेंट्स कालाता है। नेक्स फैक्ट है पौधे का अपना जीवन चक्र नेमित रुप से पूरा करने विकार रहित रहने तथा समुचित विकास के लिए 17 अनिवार तत्वों को शियनित किया गया है इनमें से 9 तत्वों के अवसकता ब्रियद मात्रा में होती है या दिरिग मात्रा पोसक मैक्रिंट एलिमेंट स्काल आते हैं जबकि 8 तत्वों के अवसकता लगू मात्रा में होती है जिने सुक्ष्म पोसन या लगू मात्रा पोसक तत्वों कहते हैं चांदत अपराया एक प्पीम से कम होती है कार्बन हाइड्रोजन अक्सीजन नाइट्रोजन फस्पोरस पोटेसियम सोडि कैल्सियम मेंगनीशियम दीग मात्रा पोसक तत्व है कापी इंपोर्टेंट है ध्यान रखेंगे बुरोन कुलोरीन कॉपर और तमबा लॉ मैगनीज मैलीनेज मल्डिमनेज निकिल जिंक सुक्ष्म पोसक तत्व के श्रहनी में आते हैं निक्स फैक्ट है जायलम को जल संभ पहान उत्तक काते हैं इतका पर्मुक कारव सोसी जल वक्षनीज लगनों के पौध्यों को विविन भागों तक पहुंचाना है यह चार परकार की को सिकाओं वहिकाओं वहिकाओं वहिनिक्याय और वहिकाय कास्ट मिजदू तुक तथा कास्ट तन्तु से निर्मित होता है नेक्स फैक्ट है फुलोयम को बाश्ट उत्तक भी करते हैं इसका पर्मुक कारव पौधे के हरे पौधे में निर्मित भोज पदार्तों को दूसरे पदार्तों में असानतित करना है यह चार परकार की को सिकाओं को सिकाओं तथा चलानी अभ्यवसा की को सिकाओं पुलोयम के चारो और लिपट कर परजी भी मुल का द्वारा भोजन खनीज लवन तता जल प्राप्ट करता है अब हमने इसका कोश्चन देखे जब किसी ब्रिक्ष की चाल बिक्ष के अधार के पास गोलाकार चारों तरफ से हटा दी जाती है तो बिक्ष के दिरे-दिरे सुक कर मर जात दिए इसकी ब्याक्या है संबहनी पादपों में दो परकार के पडिवन उत्तक पाया जाते हैं फुलोयम और जायलम किसी ब्रिक्ष की चाल में सबसे अंत्रिक प्रती ही प्रयम है इसका मुक्र कर प्रकास अंसलेशन की परकिरिया में निर्मित गुलनसील कार्वनिक पदार आधाल जाएगा तर जरें उर्जास से वन्चितर रह जाईगी स्युद्ध हम लोग देखते हैं फुलोय फौद में मुक्ष उत्तर दाई है तर यह हो जैगा अहार वहन के लिए mm पुलोयम प्रमूप के पादे के हारे भागों में निर्मित बोज पदार्द्वें बास और करना है इस उत्तक को बास्ट भी कहते हैं या चार परकार की कोश्का और या था चानली अभ्यव साखी कोश्का है फुलेयम युदू तक और फुलेयम तंतु से निढमित होता है पौद के विकास के लिए आवस्क नहीं है तो यह जगा शुड़ियम नहीं है इसके ब्याक्य हम लोग देखें पौद के विकास के लिए सत्रा निवार त्थू को शीनित किया गया है जिनमे से नौ अव्षक्ता ब्रीयद मात्रा में Мी होती है ब्रियाद मात्रा को दो भागों में बाता गया है प्रात्मिक और दूतिये प्रात्मिक नैट्रोजन- फोस्पुराश, प्रोटेसियं- कार्बन-‍हडरोजन और अक्सीजन दूतिये पैल्सियम, मैंगनेशियम और सलफर फुसको कियावशक्तब आधिक मात्रा में होती है- ज स्टेस्ट नीम में से परजी पौधे की पैस्चान करें तो अमर वेल इसकी ब्याक्या देखी अमर-बेल एक पुन स्थम कर जी भी आविर्थी पौधा है आवर्त वीजी पहुदा है तता इनका जिसका तना पतला दूरवलता था पीले रंका होता है इनका तना पोसक के चार वरली पटकर पर जीबी मुल द्वारा भोजन खनीज लवन और जल फ्राब्द करता है असा करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और इस वीड आपको